तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम लोग प्रश्नावली 1.1 के प्रश्नों को हल करेंगे और सीखेंगे कि कैसे हम इस प्रकार के प्रश्न को हल करते हैं। पहला हमारा प्रश्न क्या दिया है, आइए देखते हैं। पहला कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग कीजिए। सबसे पहली बात यह है कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम के बारे में पढ़ लिया था, ठीक है। अच्छा, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम को हमने तो लास्ट क्लास में पढ़ लिया था, उसके हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी आपको बताए थे और आज कुछ प्रश्न दिए हैं। पहले में तीन प्रश्न दिया है, इसमें से हम कुछ प्रश्नों को हल करके देखेंगे कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से कैसे हम दिए गए संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करते हैं, ठीक है। चलिए आइए शुरू करते हैं। पहला दिया है 135 और 225, ठीक है। क्योंकि हमको यहाँ एल्गोरिदम यूज करना है इसलिए हम लिखेंगे चरण एक, हल में लिखेंगे चरण एक। दिया है 225 तथा 135, जहां 225 बड़ा है 135 से, अतः क्या यूज करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से, एल्गोरिदम से। अच्छा, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम से सबसे पहले हम देखें तो यूक्लिड विभाजन क्या होता है भाई, तो यूक्लिड विभाजन हमारा होता है a बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां जो r होता है उसका जो मान होता है वह या तो जीरो से बड़ा होता है या फिर बराबर होता है और हमेशा b से छोटा होता है। कंडीशन आपको पढ़ाया जा चुका है ये सब, ठीक। यानी कि a बराबर हमको क्या दिया है, 225 बराबर b किससे भाग देते हैं, b से, यानी 135 गुणे q, quotient कितना आएगा, आप क्या कीजिए यहाँ पर किनारे भाग दे करके चेक कर लीजिए। आपने 225 में 135 से भाग दिया तो यह कितनी बार जाएगा भाई, तो यह एक बार जाएगा। 135, 5 में से 5 जाएगा तो शून्य, यहाँ 2 में से 3 घटेगा नहीं, एक हम लेंगे कैरी, यानी कि 12 में से 3 जाए 9, यानी हमारा क्यू कितना आया, एक धन, रिमाइंडर यानी शेषफल कितना आया है इसमें 90।
ठीक, हमारा चरण एक कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब हम क्या लिखेंगे, चरण दो लिखेंगे। चरण दो में क्या, क्योंकि जो r है वह अभी जीरो के बराबर हुआ नहीं है। जब हमने यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम पढ़ा था तो हमने यह बताया था कि हम तब तक प्रक्रिया को प्रारंभ रखेंगे जब तक कि हमारा r का मान शून्य प्राप्त न हो जाए, यानी रिमाइंडर जीरो न मिल जाए, तब तक हम प्रक्रिया को अपनाते हैं। या हमारा r बराबर जीरो नहीं है या जो नब्बे है वो जीरो के बराबर नहीं है। अतः अब हम क्या करेंगे, अतः नब्बे तथा एक सौ पैंतीस को लेंगे। एक सौ पैंतीस के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से एल्गोरिथम से अच्छा, जब हमने 135 और 90 लिया है तो इसमें जो बड़ी संख्या होती है उसी में हम भाग देते हैं किससे, 90 से। 90 से भाग देंगे कितना बार जाएगा, एक बार जाएगा 90, शेषफल कितना आया 45। यानी कि अब हमारा क्या हो जाएगा 135 बराबर, स्टेप टू में क्या हो जाएगा 135 बराबर बी हमारा कितना दिया है 90, क्वोशेंट कितना आया है भागफल एक प्लस शेषफल कितना आया है 45। अच्छा देखिए यहाँ भी हमारा शेषफल शून्य हुआ नहीं है, इसीलिए चरण तीन हम हमारा स्टार्ट होगा और चरण तीन में सेम प्रोसेस जो हमने चरण दो में लिखा है सेम प्रोसेस थर्ड में भी हो जाएगा। क्या यहाँ r is not equal to zero है या r के जगह पे क्या है 45, यानी कि 45 जो है बराबर नहीं है किसके, जीरो के। अतः अच्छा अब हम किसके लिए अब भाग विधि यूज करेंगे, 90 और 45 के लिए, जिसमें 90 हमारा क्या हो जाएगा, भाजक होगा कि भाज्य होगा, भाज्य होगा। अतः 90 तथा 45 के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से।
ठीक है। अच्छा, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में अब हमें क्या प्राप्त होगा भाई? अब हम फिर क्या करेंगे, थर्ड में नब्बे में भाग देंगे किससे, पैंतालीस से, यानी पैंतालीस दूना का नब्बे। अब देखिए यहाँ पे हमारा रिमाइंडर क्या प्राप्त हो गया है, जीरो। यहाँ हम सबसे पहले क्या करेंगे, नब्बे बराबर पैंतालीस गुणे दो धन शून्य लिखेंगे। अब हम लिखेंगे चूंकि यहाँ शेषफल, यहाँ शेष जो है, शेष फल शून्य प्राप्त हुआ, जो भाजक पैंतालीस से प्राप्त हुआ है, प्राप्त हुआ, ठीक है, यानी पैंतालीस से प्राप्त हुआ है, इसलिए संख्या, अच्छा कौन कौन सी संख्या थी भाई, संख्या हमारा एक था एक सौ पैंतीस और एक था दो सौ पच्चीस, अतः संख्या एक सौ पैंतीस तथा दो सौ पच्चीस का एच सी एफ बराबर पैंतालीस है, यानी कि यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। यानी कि जो हमारा एच सी एफ मिला है एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस का, वो क्या मिला है पैंतालीस। यही हमारा क्या बन गया, उत्तर बन गया। सेम प्रोसेस से हम हर एक प्रश्न को हल करेंगे और देखेंगे कि कितनी आसानी से हम इस प्रकार के प्रश्नों को हल कर ले रहे हैं। ठीक है, तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बने रहिए दीक्षा एजुकेशन के साथ। यदि वीडियो पसंद आती हो तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी कुछ पढ़ाई कर सकें। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।